हेलो फ्रेंड, मैं Imran अहमद अंसारी। आज की इस वीडियो में हम सीखेंगे बाजू में डिज़ाइन बनाने का तरीका। बहुत ही सिंपल और बहुत ही इजी तरीके से ये डिज़ाइन बनाया जाएगा। तो किस तरह से ये डिज़ाइन बनेगा आज हम यही सीखने वाले हैं। फ्रेंड, उससे पहले आपको बता दें, आप हमारे चैनल पर नए हैं और पहली बार हमारे चैनल पर आए तो Please subscribe कर लें, बेल आइकन भी दबा लें, जिससे क्या होगा इस तरह की नई नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी। तो चलिए आपका ज़्यादा समय ना लेते हुए वीडियो को शुरू करते हैं।
फ्रेंड, ये बाजू है जो पहले से कटा हुआ है, आप देख सकते हैं इस तरह से दो पार्ट में ये कटा हुआ है। इसमें हमको डिज़ाइन बनाना है। तो डिज़ाइन बनाने के लिए हम इस तरह से एक पट्टी लेंगे, आप देख सकते हैं, और इसकी चौड़ाई हम इंची टेप से इस तरह से नाप के दिखा रहे हैं। आप देख सकते हैं 4 इंच चौड़ा है ये। और उसके बाद इस तरह से डिज़ाइन के लिए कपड़ा लेंगे, आप अपने हिसाब से कोई भी ले सकते हैं, 3 इंच लंबा और 3 इंच चौड़ा। उसके बाद इसको हम, ये जो हमारा 4 इंच की पट्टी है इसको हम डबल फोल्ड कर लेंगे इस तरह से, और जो हमारा 3 इंच का कपड़ा है इसको हम इस तरह से डिज़ाइन बनाएंगे और इस पर अटैच करेंगे इस तरह से बराबर करते हुए। सेम इसी तरह से हमको दूसरा भी बनाना है, तो इसी तरह से दूसरा भी बनाएंगे, इसको भी हम अटैच करेंगे। तो एक के बाद एक इसी तरह से हमको अटैच करते रहना है। आप देख सकते हैं इस तरह से हम डिज़ाइन बनाते हुए इसमें अटैच करेंगे। फ्रेंड, ये बहुत ही ब्यूटीफुल डिज़ाइन है, तो आप इसको बहुत ही आसानी से बना सकते हैं। सूट में, कुर्ती में, फ्रॉक में, ब्लाउज में, जिसमें भी चाहें आप अपने हिसाब से बना सकते हैं। बहुत ही इजी डिज़ाइन है। तो इस तरह से हमको इसमें अटैच कर लेना है। ये हो चुका है, इसको हम काट के निकालेंगे और उसके बाद हम इसको दूसरी तरफ से इस तरह से रखेंगे और इस तरह से हमको दूसरा डिज़ाइन बनाना है। तो इस तरह से हम डिज़ाइन बनाएंगे। आप देख सकते हैं इस तरह से हमको दूसरा डिज़ाइन बनाना है और इसमें अटैच करना है। तो यहाँ से हम इसको रखेंगे एक के बाद एक, इस तरह से इसमें अटैच करते रहेंगे। ये दूसरी डिज़ाइन है, तो इस तरह से हमको बनाना है। आप देख सकते हैं बहुत ही ईजी है। इस तरह से हम बनाएंगे और अटैच करते रहेंगे। तो आप देख सकते हैं इस तरह से हमको बनाना है और अटैच करते रहना है। तो इस तरह से हम बनाते हुए अटैच करेंगे। फ्रेंड, बहुत ही ईजी है। तो इस तरह से एक के बाद एक हमको इसी तरह से अटैच करते रहना है, इस तरह से बनाते हुए। आप देख सकते हैं बहुत ही ईजी है। तो इस तरह से हम अटैच करेंगे एक के बाद एक इसी तरह से, बहुत ही ईजी फ्रेंड। आप देख सकते हैं इस तरह से हमको डिज़ाइन बनाना है और एक के बाद एक अटैच करते रहना है। तो इस तरह से हम बनाते हुए अटैच कर लेंगे और ये हमारा इस तरह से अटैच हो गया है। इसको हम काट के निकालेंगे। तो आप देख सकते हैं इस तरह से। उसके बाद हमको बाजू लेना है। ये देख सकते हैं बाजू का एक पार्ट हमको इस तरह से रखना है और इसमें अटैच करना है। तो यहाँ पे हम इस तरह से बराबर करते हुए रखेंगे, इसको निकाल देंगे, दिक्कत हो रहा है। तो इस तरह से निकालने के बाद यहाँ से हम बराबर करते हुए रखेंगे और सिलाई लगा के इसको अटैच कर लेंगे इस तरह से बराबर करते हुए। तो फ्रेंड, आप देख सकते हैं ये हमारा इस तरह से अटैच हो गया। उसके बाद ऊपर भी हम सिलाई लगाएंगे। तो इस तरह से ऊपर हम दाब की सिलाई लगाएंगे और ये हमारा दाब की सिलाई ऊपर भी हो गया है और इसको हम काट के निकालेंगे। और सेम इसी तरह से हम दूसरे साइड का भी अटैच करेंगे इस तरह से बराबर करते हुए।
तो फ्रेंड आप देख सकते हैं इस तरह से हमको बराबर करते हुए दूसरे साइड का भी अटैच कर लेना है। और ये हमारा दूसरे साइड का भी अटैच हो गया, इसको हम काट के निकालेंगे और ऊपर भी दाब की सिलाई लगाएंगे इस तरह से बराबर करते हुए। और ऊपर भी ये हमारा सिलाई हो चुका है, इसको भी हम काट के निकाल देंगे और बराबर कर लेंगे। जो भी हमारा डिज़ाइन है उसको हम काट के बराबर कर लेंगे इस तरह से। उसके बाद फ्रेंड हमको इस तरह से एक कपड़ा और लेना है जो हमने डिज़ाइन में लगाया है। उस कपड़े को हम यहाँ से आप देख सकते हैं 4.5-5 इंच का लेंगे और इसको हम यहाँ से इस तरह से डबल फोल्ड करना है हमको। इस तरह तो हम इस तरह से डबल फोल्ड करेंगे और यहाँ पे हम बाजू के ऊपर यहाँ से अटैच करेंगे सिलाई लगा के। तो इस तरह से बराबर करते हुए हमको सीधी सिलाई लगा के इसको अटैच कर लेना है। तो फ्रेंड आप देख सकते हैं इस तरह से ये हमारा अटैच हो गया। इसको हम काट के निकालेंगे और सीधा कर लेंगे। सीधा करने के बाद हमको ऊपर भी सिलाई लगाना है, तो यहाँ से हम इस तरह से सीधी सिलाई लगाएंगे बराबर करते हुए। तो फ्रेंड आप देख सकते हैं ये हमारा सिलाई हो चुका है। उसके बाद हम काट के निकालेंगे इसको और जो भी हमारा एक्स्ट्रा डिज़ाइन रहेगा उसको हम काट देंगे। तो फ्रेंड आप देख सकते हैं इस तरह से ये हमारा डिज़ाइन कंप्लीट हो चुका है। उसके बाद इसमें क्या करना है, आपको साइड की सिलाई लगाना है। तो आप अपने फिटिंग के हिसाब से जो भी आप फिटिंग रखना चाहें उस हिसाब से इसमें सिलाई लगा सकते हैं। तो यहाँ से इस तरह से हम बराबर करते हुए साइड की सिलाई लगाएंगे। तो फ्रेंड आप देख सकते हैं इस तरह से हमको बराबर करते हुए सिलाई लगा लेना है। तो ये हमारा इस तरह से सिलाई हो चुका है। उसके बाद हम सीधा करेंगे इसको। तो फ्रेंड ये बहुत ही ब्यूटीफुल डिज़ाइन है। इस डिज़ाइन को आप बहुत ही आसानी से बना सकते हैं। सूट, कुर्ती, फ्रॉक, ब्लाउज जिसमें भी चाहें आप अपने हिसाब से इसको बना सकते हैं। बहुत ही ब्यूटीफुल डिज़ाइन है। तो इस तरह से ये हमारा डिज़ाइन बनके तैयार हो गया है। तो कमेंट करके बताएं डिज़ाइन आपको कैसा लगा।
फ्रेंड इसी तरह की और डिज़ाइन की वीडियो देखना चाहते हैं तो आप ये दोनों में से एक देख सकते हैं। फिर मिलेंगे किसी और वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय।